तो दोस्तों, अगर आप एक स्टोर ओपन करना चाहते हैं, कोई अपनी website बनवाना चाहते हैं, ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा एक Domain. Domain Name क्या होता है, इसे कैसे बाय करें और हम इसको कहाँ से बाय कर सकते हैं, आइए इस जानकारी को हम इस पूरे वीडियो में समझेंगे। आप Domain Name कैसे खरीदें और आपको website के लिए क्यों ये ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, एक Domain Name होता है जो आपकी website की एक पहचान होती है, नाम होता है, ठीक है। मतलब आपने एक website बनाई, अब वो website चाहे ई कॉमर्स की हो, चाहे ऑनलाइन प्रोडक्ट बेचने की हो, चाहे किसी भी बात का एक Domain Name बनाना पड़ता है। मतलब अगर आप एक प्रोडक्ट को किसी भी, चाहे ग्रॉसरी हो, ऑनलाइन बेचना है तो हमें एक website बनवानी पड़ेगी। उस website को बनवाने के लिए हमें Domain Name खरीदना पड़ता है। अब ये Domain Name कितने प्रकार के होते हैं, है ना, पहले हम समझ लेते हैं Domain होता क्या है। आपको बता दूं इजी तरीके से, आप डालते हैं W W W dot Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com, तो ये सारे Domain Name कहलाते हैं, ठीक है। अब Youtube को आप कैसे जानते हो? Youtube डॉट कॉम, आप Youtube डॉट कॉम डालेंगे तो Youtube खुल जाएगा। इसे सिंपल सी बात, हम इसे बाय कैसे कर सकते हैं, खरीद कैसे सकते हैं, ठीक है, ये भी समझेंगे। कितने प्रकार के Domain होते हैं, dot com, dot in, dot O R G, dot store, dot C O dot in, तो ये अलग-अलग टाइप के फॉर्मेट होते हैं। तो अगर आपने डॉट कॉम खरीद लिया तो ये पूरे वर्ल्ड के लिए काम कर सकता है। अगर डॉट इन खरीद लिया तो आपके इंडिया डॉट इन के लिए, इंडिया में अगर चल रहे हैं तो आप डॉट इन ले लो, है ना। और इसके साथ ऑर्गेनाइजेशन की website है तो ओ आर जी ले लो, है ना। और अगर टेक्नोलॉजी की है तो डॉट नेट। तो इस तरह से ना आप अलग-अलग नाम से Domain खरीद सकते हो। तो जब भी आप Domain खरीदें तो डॉट कॉम या डॉट इन के नाम से खरीदें इंडिया में, तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अब इसे कहाँ कहाँ से खरीद सकते हैं? Domain Name खरीदने के लिए हमें अलग-अलग website, कई ऐसी सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है जो Domain प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि बिग रॉक डॉट कॉम है ना, तो बिग रॉक डॉट कॉम है, गोडैडी है, हॉस्टगेटर, अलग-अलग कंपनियां हैं जो Domain प्रोवाइड करती हैं, जहां से हम Domain खरीद सकते हैं। तो आपको अगर Domain खरीदना है, नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करना, आपको बिग रॉक ओपन हो जाएगा और वहाँ से आप कोई भी Domain परचेस कर लेना, वहाँ से अकाउंट बना के Domain खरीद लेना, है ना। तो सिंपल आपका काम हो जाएगा। अब आपको Domain, अ, जो है कितने का आता है भाई, डॉट कॉम का रेट अलग होता है, डॉट इन का रेट अलग होता है, है ना, डॉट ओ आर जी का रेट अलग होता है। अब, अब यहाँ पे ये समझने वाली बात है कि भाई Domain Name क्यों, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने एक Domain खरीद लिया है तो ये समझ लीजिए कि वो Domain किसी और के पास नहीं होता। Domain खरीदना यानी कि उसे रजिस्टर करना होता है। अगर आपने उसे पाँच साल के लिए रजिस्टर कर लिया तो पाँच साल वो आपके पास रहेगा। इसके बाद अगर आपने उसे रिन्यू नहीं किया तो वो हट जाएगा, किसी और को मिल जाएगा, यानी कि वो पब्लिक हो जाएगा, कोई और उसे खरीद सकता है। तो हमें उसे टाइम टू टाइम रिन्यू करते रहना चाहिए। अगर हमने website बनाई है और अगर हमने उसे मिस कर दिया तो वो फिर Domain दूसरे का हो जाएगा, दूसरा कोई खरीद सकता है। ये चीज़ें हैं। तो Domain मैंने समझा दिया है ना। आप जब भी आप कोई website बनवाएं, ई कॉमर्स की website बनवाएं, कोई भी ऑनलाइन साइट बनवा रहे हैं, तो आप Domain को कोशिश करें कि अपनी ईमेल आईडी अपने पास रखें, पासवर्ड अपने पास रखें, ताकि website अगर किसी डेवलपर से बनवाए हैं तो जब कभी website हैक हो जाए, ख़राब हो जाए या website बंद हो जाए, website फेमस हो गई, तो Domain Name तो आपके पास रहेगा ना। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि कभी कभी भी ये कोशिश करें कि Domain Name, hosting, पासवर्ड अपने पास ही रखें, है ना, अपने डेवलपर को ना दें। तो ये चीज़ है, मतलब कहना चाहिए कि ऑनरशिप अपने पास रखनी चाहिए। तो ये हो गया। Domain Name क्यों ज़रूरी है, अब Domain Name कैसे रखें? जब आप ऑनलाइन अगर साइट बना रहे हैं, अपना प्रोडक्ट बेचने चाह रहे हैं, तो उस हिसाब से आप Domain खरीदिए। अगर कोई टेक्नोलॉजी एजुकेशन वाली website है तो उस हिसाब से Domain रखिए। तो इस तरह से ना आपको Domain अलग-अलग फॉर्मेट में मिलेंगे, अलग-अलग नाम से आपको ख़रीदना पड़ेगा। Domain की कहानी एक ऐसी होती है भाई, कई जगह तो कई लोग जो हैं Domain से बिजनेस करते हैं। Domain से बिजनेस कैसे, यानी कि एक Domain ओपन कर लेते हैं, Domain खरीद लेते हैं कोई भी नाम का, फिर अगर उस Domain को किसी कंपनी को ज़रूरत पड़ी और वो Domain आपके पास है तो वो कंपनी आपको बहुत सारा पैसा देती है कि भाई वो Domain हमें दे दो, आप पैसे ले लो हमसे। तो इस तरह से चीज़ें चलती हैं। आप अगर Domain खरीद लिया किसी भी तरह का, कई लोग ऐसे मार्केट में बिजनेस करते हैं, मान लीजिए उसने दो चार सौ Domain खरीद लिए अलग-अलग नाम से, अच्छे जो प्रचलित नाम है जो अच्छे चलेंगे वैसे Domain खरीद के रख लिए। जब कोई कंपनी को ज़रूरत पड़ती है तो कंपनी आपसे कांटेक्ट करती है कि वो Domain हमें दे दो, क्योंकि उनको ज़रूरत है कंपनी वालों को, तो आप फिर उन्हें बेच सकते हैं। लाखों रुपए उसमें मिलते हैं, दसों लाख, इवन दस दस लाख रुपए तक कंपनी देने के लिए तैयार होती है कि दस लाख ले लो, हमें वो Domain दे दो, ऐसा। तो ये चीज़ें चलती हैं, बिज़नेस भी करते हैं। तो आप अगर कोई Domain रजिस्टर करना चाहते हैं, बुक करना चाहते हैं, तो नीचे लिंक में जाएं, उस, उससे आप Domain खरीद लें और आप अपने बिजनेस को रजिस्टर करें आज ही। तो Domain खरीदने का सबसे अच्छा यही तरीका है। तो वीडियो को यहाँ पे करते हैं ख़त्म, फिर मिलेंगे हम अगली वीडियो में। धन्यवाद।